Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे iran को लेके, और iran के जो Khamenei है वो अपने तरफ से बोल दिया be ready for war. Exactly ये क्या दर्शाता है कि आगे जाके iran कंप्लीटली रेडी है एग्जैक्ट फुल फ्लेजेड War के लिए। अगर हम लोग थोड़ा सा एनालिसिस करें तो हम लोग को ये नहीं लगता। आप पूछेंगे क्यों? हम लोग को वही लगता है जो मैंने कल के एपिसोड में आपको बताया था कि भाई ये जो War है ना, ये पूरा एग्जैक्टली ईएमआई में चल रहा है। हर महीने ईएमआई दो, ऐसे ही कुछ दिन बाद बाद एक बार Israel ईएमआई भर रहे हैं, एक बार जाके iran ईएमआई भर रहा है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, इसके पीछे भी रीजन है जो मैं आपको आगे जाके वीडियो में क्लियर करूंगा। On the other side Iran के तरफ से बोला गया है कि iran अपने तरफ से फिर से रिटेलिएट करेगा। तो क्वेश्चन वही अराइज होता है कि भाई iran फिर से जाके आगे अटैक करेगा ऑन the other side, उसके बाद फिर से Israel आएगा, Israel अपनी तरफ से अटैक करेगा। तो प्रेजेंटली जो Israel ने अटैक किया था iran के ऊपर, उसको अगर हम लोग एनालिसिस करें तो हम लोग को डिफरेंट टाइप ऑफ स्टेटमेंट मिलता है। Israel के तरफ से जो स्टेटमेंट था उसमें Israel ने कहा कि भाई हम लोग जो है उन लोगों का जो मिसाइल जहाँ बनता है, जो एग्जैक्टली जो मिसाइल फैसिलिटीज़ है, उन लोगों को हम लोग पूरा एकदम मतलब डिस्ट्रॉय कर दिए। इसके अलावा भी अगर देखा जाए बहुत सारे लोकेशन, पर्टिकुलर लोकेशन में लोग जो टारगेट किए थे वो सारा लोकेशन भी डिस्ट्रॉय हो गया। On the other side Iran की तरफ से भी ये कहा गया था कि भाई हम लोग का दो जो सोल्जर्स है उन लोगों का इसमें डेथ हो गया था जो अटैक हुआ था। इसके अलावा भी अगर हम लोग जो iran का मीडिया है उनको फॉलो करें तो जब सुबह ये हो रहा था, मतलब iran का जब सुबह था, at that point of time media अपने तरफ से बहुत सारा हाईलाइट करता था कि भाई यहाँ बहुत सारा जो मतलब डिस्ट्रॉय हो गया ये लोकेशन, इस लोकेशन में इतना डिस्ट्रॉय हुआ, ये सब हुआ। ऑन the other side वही मीडिया इवनिंग तक चेंज हो गया और इवनिंग तक उन लोगों का कहना था कि भाई हाँ हुआ है थोड़ा बहुत यहाँ अटैक, मगर वो अटैक जो है हम लोग की तरफ से उतना कुछ इफेक्ट नहीं हुआ। हम लोग का जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम था, जो एयर डिफेंस सिस्टम था, वो सबको मार गिराया था मिसाइल्स को, जिसके वजह से उतना खास कुछ नहीं हुआ। तो अगर iran का यही जो वर्जन है इसको हम लोग मान ले तो रिटेलिएशन किस बात का? क्योंकि अगर आपके कंट्री में कोई दूसरा अटैक किया है और आपका डिफेंस सिस्टम के वजह से आप लोग कम्प्लीटली प्रोटेक्टेड हो, ऑन the other side आपके तरफ से ही स्टेटमेंट आया था कि भाई दो सोल्जर्स का डेथ हुआ, तो आप फिर से क्यों उसको अटैक कर रहे हो? अगर आप फिर से प्लानिंग कर रहे हो उस पर अटैक करोगे, वो फिर से प्लानिंग करेगा आप पे अटैक करेगा, तो ये तो जैसे कि मतलब चलता ही जाएगा, म्यूजिकल चेयर बन जाएगा, एक बार रुकेगा फिर चलेगा, एक बार रुकेगा फिर चलेगा, और ऐसे ही चलता जाएगा। ऑन the other side अगर आपको कुछ आगे एग्जैक्टली Israel को करारा जवाब देना है, आपको चाहिए कि भाई आप लोग पूरा एकदम स्ट्रेट War में कनेक्टेड हो जाओ, अपने तरफ से जाओ और Israel के ऊपर कंटिन्यूअसली जो मतलब आपका जितना भी पावर है, जितना भी आपका एयरफोर्स है या फिर जितना भी आपका Military है, वो लोग अपने तरफ से जाके Israel के ऊपर अटैक करें। मगर आज के डेट में iran यह नहीं चाहता। iran का जो प्लेजेंट प्लानिंग है उसमें iran चाहता है कि भाई iran फिर से जाके एक बार हमला करेगा Israel के ऊपर, जैसे वो लोग पहले सौ मिसाइल्स भेजे थे Israel के ऊपर, और उसमें एग्जैक्टली Israel का कुछ नहीं हुआ। Israel का क्लेम था, iran का क्लेम था, नहीं बहुत कुछ हो गया। मगर नो डाउट ये तो सही है कि भाई Israel में एक भी कैजुअलिटी नहीं हुआ, क्योंकि अगर कैजुअलिटी होता तो इस बार जो iran के ऊपर अटैक होता वो और भी ज़्यादा होता। हम लोग को जैसे पता है कि Israel का कुछ भी हो, अगर उन लोगों के कंट्री का एक भी सिटीजन को कुछ भी खरोच पहुंचता है, वो लोग उसको लेकर काफ़ी सीरियस है। ऑन द अदर साइड अभी देखा गया है कि मीडिया में iran के जो ऑफिशियल्स है वो लोग अपना मतलब मीटिंग में वो लोग अपने तरफ से बोला है कि iran कंप्लीटली रेडी है। iran का इस बार का जो रिटेलिएशन होगा, मतलब इस बार जब Israel के ऊपर अटैक होगा वो काफ़ी कैलकुलेटिव होगा। फॉर एग्जाम्पल मतलब एग्जैक्टली वो लोग कैलकुलेट करके Iran के जो मतलब अगर Military बेसेस है या फिर iran के जो इस लोकेशन में एयरपोर्ट है, ऐसे जो लोकेशन है उन लोग उन पर्टिकुलर लोकेशंस को वो लोग टारगेट कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि कोई जो सिविलियंस है उन लोग को टारगेट किया जाएगा। और इस बार जो अटैक होगा वो पहले से भी स्ट्रांग होगा और कैलकुलेटिव होगा, iran का कहना है, जिससे आगे हो सकता है कि Israel में और भी कैजुअलिटी दिखाई दे। तब क्वेश्चन ही अराइज करता है एग्जैक्टली ये खत्म कब होगा। एक बार Israel अटैक कर रहा है, एक बार जाके फिर से iran अटैक कर रहा है, तो एग्जैक्टली ये खत्म कब होने वाला है। तो हम लोग को अगर ये जो टोटल War है इसमें सबसे जो मतलब ऊपर में छड़ी घुमा रहा है नो डाउट वो है यूएस। यूएस का इसको लेके कहना है कि इस बार अगर iran अपने तरफ से Israel के ऊपर फिर से अटैक करेगा तो iran को इसका भारी कीमत चुकाना पड़ेगा। अब iran और क्या कीमत दे, पहले से ही जो iran के ऊपर यूएस ने बहुत सारे सैंक्शंस डाल के रखे हैं, बेचारा अपना जो क्रूड ऑयल है वो भी बेच नहीं पा रहा है। On the other side Iran जैसा कंट्री, मेनली अगर हम लोग देखें iran के साथ Israel का कुछ प्रॉब्लम नहीं था। Israel का जो War था वो आपका इनिशियली था Hamas के साथ, उसके बाद Hezbollah के साथ, फिर Hamas के जो लीडर है वो iran में चले गए। At that point of time Israel अपने तरफ से उसको वहाँ मरवा दिया, फिर iran ने उसको अटैक किया। तो ऐसे ही जो ये केस मतलब ये एग्जैक्टली ये जो था ये शुरू हो गया। On the other side US ने पहले से ही बहुत सारा सैंक्शंस iran के ऊपर डाल दिया। अब iran, अब यूएस बोल रहा है कि फिर से कि आगे जाके अगर iran ऐसा कुछ करेगा, Israel के ऊपर अटैक करेगा तो हम लोग इसको काफ़ी सीरियस लेंगे, इसके लिए भारी कीमत चुकाना पड़ेगा। अब iran के पास है क्या और एग्जैक्टली iran को क्या कीमत चुकाना पड़ेगा? ऐसा तो हो नहीं सकता कि यूएस और Israel एक साथ मिलकर iran के ऊपर कंटिन्यूस हमला करे, क्योंकि हम लोग को पता है कि यूएस में इलेक्शन हो रहा है, इसके वजह से अभी यूएस में ये यूएस कभी भी डायरेक्टली कोई War में कनेक्टेड नहीं हुआ। और यूएस का ये फार्मूला हमेशा से है कि भाई आगे वो किसी कंट्री को बैकअप करता है, फिर उस कंट्री वो कंट्री जाता है यूएस के जो एनिमी है उसके साथ लड़ने। और प्रेजेंटली भी हम लोग जो देखें कि यूएस सेम फार्मूला ही यूज कर रहा है। तो इसके वजह से आगे जाके जो क्वेश्चन अराइज होता है कि एग्जैक्टली यूएस क्या करेगा। और यूएस का ये जो बोलना है ना, ये जो बोल बचन यूएस लगा के रखा है, इसके लिए सबसे बेस्ट जो है वो है रशिया। इतना सारा सैंक्शंस रशिया के ऊपर डाला, स्विफ्ट से रशिया को बाहर कर दिया, यूरोपियन मार्केट में रशिया अपने कुछ भी नहीं बेच सकते, पूरा क्रूड ऑयल जो है उसमें भी रशिया अपने तरफ से बेच नहीं सकता। ये सब के बाद भी पुतिन ने इतना सक्सेसफुल एक ब्रिक्स समिट कर दिया, जिसमें दुनिया के जो मेजर इकोनॉमी है उन लोगों के जो लीडर्स है वो पुतिन के बगल में खड़े होकर फोटो खिंचवा के यूएस के मुंह पे एक चमाटा मार दिया कि भाई देख मैंने क्या किया, तेरा इतना जो सैंक्शन है, ये जो बोलता रहता है ये कर देंगे वो कर देंगे, भाई जो करना है कर, हम लोगों को कुछ फर्क नहीं पड़ता, हम लोग को जो करना है हम लोग वही करेंगे। और पुतिन का जो एग्जैक्टली यूएस के तरफ जो मतलब व्यू है, आज के डेट में वो जो व्यू है वो धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। हो सकता है कि आगे जाके iran भी इस लेवल पे स्टैंड ले और iran अपने तरफ से भी एंटी यूएस होके नेक्स्ट लेवल पे iran परफॉर्म करे कि भाई आपको सैंक्शंस डालना है डाल दो, पहले से ही डाला हुआ है और क्या करोगे, और भी डालना है डाल दो, आपको क्या करना है एग्जैक्टली आप करते क्या हो मेनली तो आपको ऊपर में बैठ के छड़ी घुमाना है, जो करना है कर लो। अब दस छड़ी मारोगे मार लो, उसके बाद आप खुश हो ना, उसके बाद हम लोग को जो करना है हम लोग करेंगे। तो iran का जो ये व्यू है ये धीरे धीरे हम लोग को ग्रो कर रहा है, ये हम लोग देख सकते हैं। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग ग्लोबली देखें, बहुत सारा ऐसे कंट्रीज है जो कि पहले न्यूट्रल थे, अभी उन लोग का जो व्यू है वो चेंज हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग कतार, इजिप्ट, सऊदी को देख ले, at that point of time हम लोग को पता है कि ये सारा जो कंट्रीज है ये लोग मेनली जो है ये बिजनेस में इंटरेस्टेड है, ये लोग बिजनेस कंट्रीज है, इन लोग को अपना बिजनेस से मतलब है। भाई सुबह उठा, इन लोग को पता है कि भाई हम लोग का जो ऑयल है वो हम लोग को बेचना है। ऑन द अदर साइड शाम को जाते वक्त ये लोग कल का जो प्लान कर, करना है एग्जैक्टली कल किसको ऑयल बेचना है, ये सभी लोग बिजी है। ये लोग कभी भी ऐसा मतलब जो War हो रहा है कि भाई हम लोग को किसी को चमकाना है, हम लोग को किसी को धमकाना है, कोई कंट्री को ये सब करना है, ये सब में उतना कनेक्टेड नहीं रहता। हो सकता है कि कुछ पार्ट रहता है मगर कंप्लीटली यूएस जिस तरह से इन्वॉल्व होते हैं ये लोग उसमें नहीं होता। ऑन द अदर साइड ये सारा इन लोगों का अभी तक जो था पहले हम लोग अगर देखें तो ये लोग कंप्लीटली न्यूट्रल थे, मगर अभी भी जो इन लोगों का व्यू है ये कंप्लीटली एंटी Israel बन रहा है, क्योंकि प्रेजेंटली ये सारा कंट्रीज के तरफ से Israel को कंडेम किया गया है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए Israel को इससे कुछ फर्क भी नहीं पड़ता, मगर यूएस को फर्क पड़ता है कि भाई कौन क्या कर रहा है नहीं कर रहा है, उसको पूरा हिसाब रखो, उसके बाद आगे जाकर उसको ऊपर सैंक्शंस डालेंगे। और ये जो व्यू है, ये जो एंटी यूएस या फिर एंटी वेस्ट जो इमोशन है, ये बहुत सारे कंट्रीज के अंदर धीरे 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 ग्रो कर रहा है। तो ये सब सुन के आप पूछ ही सकते हैं कि भैया इंडिया का क्या? इंडिया का ऐसा कोई एंटी यूएस व्यू नहीं है, मगर कभी कभी होता है कि यूएस अपना जो छड़ी है कुछ ज़्यादा ही घुमा लेता है। On the other side India अपने तरफ से पूरा क्लीन एंड क्लियर स्टैंड लेता है। जैसे कि हम लोग देखें जो रशियन क्रूड ऑयल के बारे में यूएस बोला था कि भाई कोई खरीदेगा नहीं, इंडिया आगे जाके खरीद लिया, आपको जो करना है कीजिए। यूएस ने देखा कि भाई कुछ करना नहीं है, चुपचाप बैठ जाओ, क्योंकि आगे अगर इंडिया के अगेंस्ट में ये स्टैंड लेते हैं at that point of time India completely Russia के साइड में चला जाएगा, जबकि इंडिया अभी भी न्यूट्रल है, इसका न्यूट्रलिटी हम लोग मेंटेन करते हैं, चुपचाप बैठ जाओ। तो ये जो एग्जैक्टली इंडिया का व्यू है, मतलब हम लोग को सिर्फ अपना जो नेशनल इंटरेस्ट है उसमें इंटरेस्टेड है और उनसे ही हम लोग को काम है, दूसरा कौन क्या कर रहा है नहीं कर रहा है हम लोग को उसमें घुसना नहीं। हाँ, अगर कोई बोल रहा है कि भाई हम लोग को दो कंट्री में प्रॉब्लम चल रहा है, आप बीच में आओ, आप इसमें रिजॉल्व करो, तो at that point of time हम लोग जा सकते हैं। जैसे कि हमारे मोदी जी ब्रिक्स में जाके अपने तरफ से बोला कि भाई यूक्रेन का जो War है इसको ख़त्म होना चाहिए, इसमें पीस आना चाहिए, रशिया यूक्रेन का War, जो कि मोदी जी रशिया में बैठ के पुतिन के सामने ही क्लीन एंड क्लियर बोल दिया। तो ये है इंडिया का स्टैंड। तो होपफुली आपको ये वीडियो समझ में आ गया है एग्जैक्टली प्रेजेंटली कौन सा कंट्री कैसे मूव करे, या फिर दुनिया में ये पहले जो था कि कम्प्लीटली जो यूएस बोले वो फॉलो करना है, अभी ये जो है ये धीरे धीरे एग्जैक्टली ये जो मतलब वेव है, ये वेव चेंज हो रहा है। ऐसा नहीं कि हर कोई इसमें शामिल है, कुछ कंट्री शामिल है, कुछ कंट्री शामिल हो जाएगा इन फ्यूचर और ऐसे ही चल रहा है। और कुछ कंट्री है कि वो लोग हमेशा ही अपना नेशनल इंटरेस्ट से अपना जो काम है वो चला लेता है। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P A L में जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है, आपके लाइफ में जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है, आपको क्या पसंद है देखना, वो उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। इसके अलावा ही जब भी आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि क्योंकि वीडियो का भी कभार टाइम पे नहीं आता है, डिफरेंट टाइम में आता है। जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।